हलो फ्रेंड्स आज हम लोग जारखन की क्रांतिकारी स्वतंता सेनानियों में एक पर्मुख स्वतंता सेनानिय की बात करेंगे जो है जत्रा भगत आईए देखते हैं जत्रा भगत गुमला जिले के विशुनपूर पर्खंट के चिंगारी नवा टोली में सन 1888 में जत्रा भगत का जन्म एक गरीब उराव परिवार में हुआ था इनके पिता का नाम कोदल उराव, माता का नाम लिवरी तथा पत्नी का नाम बुधनी भगत था पर्तेक बर्ष एक अक्टूबर को इनकी जयनती मनाई जाती है जत्रा भगत ने अपरेल 1914 में ताना भगत आंदोलर्म प्रारम किया सरकार ने जत्रा भगत को उराव जातियों को भड़काने के आरूप में सन 1916 में बंदी बना लिया उन्हें देरवर्ष की सजा दी गई 1918 में जब गांधी जी राची आये तब गांधी जी को ताना भगत से मिलवाया गया ताना भगत किसको बोलते हैं? जत्रा भगत ही ताना भगत है कि इन्होंने ताना भगत आंदोलर्म किया था इनका दोनु ही नाम था ताना भगत ने सन 1922 के गया कॉंग्रेस अधिवेशन सन 1922 के गया कॉंग्रेस अधिवेशन तथा 1928 ACV में साइमन कमिशन के खिलाफ अव्यान में भी भाग लिया आई होप आपको ये जत्राफगत की स्टूरी अच्छी लगी होगी थैंक यू सो मच फर वाचिंग इस वीडियो वैसे तो इस वीडियो में और भी कहने को बहुत कुछ है जत्राफगत के बारे में पर एक्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ही काफी है थैंक यू